मद्य प्रदेश के एक रशी मंत्री कमल पटेल अलप प्रवास पर जबलपुर पहुंचे इस दोरान सरकिट हाउस मुनों ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि बेमौसम बारिश प्रकृतिकाप्दा है और किसानों पर जो संकटाया है वे सरकार ने अपने उपर ले लिया है हम पहले किसान है फिर मंत्री और मुखे मंत्री है फिलहाल सरकार ने नुकसान के सर्वे करने के नर्देश दे दी हैं अलप प्रवास पर जबलपुर पहुंचे एक रशी मंत्री कमल पटेल ने कहा कि यदि बेमौसम बारिश से एक हलके में दस किसानों की भी फसले सरकार उन्हें मौावजा देगी महीं फिलहाल नुकसान के सर्वे के नर्देश दे दिये गए हैं उन्होंने कहा कि किसानों की समस्या सरकार की समस्या है और सरकार हमेशा किसानों के साथ हैं महीं उन्होंने कांग्रेस पर निशान असारते हुए बजरंगल पर प्रतिबंध लगाएगी यह प्राकर्फी आप्दा है इसके उपर किसी का भस नहीं है जो आया है वह सरकार ने अपने उपर लिया है सरकार के सरकार घाहों गरीब और किसानों के सरकार है मानि मुख्यमंत्री जी एक सम्मेदंसिल मुख्यमंत्री है किसानों के लिए राद दिन काम करते हैं हम पहले किसान है बाद में मंत्री मुख्यमंत्री है और इसलिए हम जानते कि किसान किस प्रकार खेती करता और देश का अंदन का बंडार बढ़ता लेकिन इतनी महनत करने के बाद में जब फसल आई वह फथल चली जाती तो उसको कितनी छती होती वो छती किसान की नहीं होगी सरकार अपने उपर ले रही और इसलिए हमने निर्देश देदी है सर्वे करने के माने मुत्रमंत्री जी ने भी और मैंने भी सभी कलेक्टरों को सभी जीडिये को सर्वे करके जहां चती हो यह उसकी आर्बीसी चेशार के तहट प्रावधान के तहट उनकी पूर्ति की जाए है और वो कांग्रेस को पहचा चुका है कि कांग्रेस ने देश का और इस राष्ट वक्त समाज का कितना नुक्सान किया है और इसलिए अब इनका सभाया होना